भारत की Unified Payment Interface का वर्च्वेस्व धीरे-धीरे पूरु दुनिया में बढ़ रहा है। भारत सहित कई देशों में UPI की सफलता के बाद, अब भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका में भी UPI स्विकार की जाएगी। दिल्ली में प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी और श्रीलंका के राश्पती रानिल विक्रम सिंगे की उपस्थिती में भारत और श्रीलंका के बीच UPI की स्विक्रिती सहित कई समझोतों का आदान प्रदान किया गया। अब तक फ्रांस, संयुक्तर अरब मिरात और सिंगापूर ने UPI को अपनाया है। UPI भारत की मोबाइल आधारित फास्ट पेमेंट सिस्टम है जो ग्राहकों को ग्राहक द्वारा बनाए गए वर्ट्वल पेमेंट अट्रेंट अट्रेंट यानी VPA का उप्योग करके 2400 घंटे तुरंद भुक्तान करने की सुवधा देती है। फरवरे 2023 में भारत और सिंगपोर ने अपने संबंधित भुक्तान प्रणालियों को जोडने के लिए एक समचोते पर हस्ताक्षर किया। जिससे दोनों देशों की यूजर्स को सीमा पार लेंदेन करने की अनुमती मिल गई। अब दोनों देशों में लोग QR कोड आधारित या बैंक हाते से जुड़े मोबाइल नंबर दर्ज करके रियल टाइम पे पैसे भीच चकते हैं। इस महिने के शुरुवात में फ्रांसी Unified Payment Interface भुकतान तंत्र का उपियोग करने पर जिसके शुरुवात प्रतिष्ठित और परेटन स्थल एफिल टावर्स से होगी। इसके अलाबा भारतिय रिजर्व बैंक और यूपियाई के सेंट्रल बैंक के बीच भुकतान और मैसेजिंग सिस्टम को आपस में जोडने के लिए एक समझोता ग्यापन का आदान प्रदान किया गया। यूपियाई बुकतान पढाली की लोग प्रेता को ध्यान में रखते हुए। भातिय रिजर्व बैंक ने भारत आने वाले सभी यात्रियों को देश में रहने के दुरान अपने व्यापारे बुकतान के लिए यूपियाई का उप्योग करने के अनुमती देने का प्रस्ता आर्बियाई ने कहा कि शुरुवात में ये सुवधा चुनिंदा अंतराष्ट्रे हवाई एड़ों पर आने वाले जी ट्वैंटी देशों की यात्रियों के लिए होगी ये घोशना आठ फरवरी को आर्बियाई गवर्नर शक्तिकान दास ने तीन दिफसीय मौद्रक नीती समिती की बैठक के नतीजे पर विचार विमश करते हुए की थी बियूर रिपोर्ट बिस्तक कर दो कर सकता हुए कर सकता हुए झायब कर दो कर दो दो को सबते हुए थे चार्बियों कर दो ।